Friends, welcome to our channel Study Basic. In this video we will know specific use of words in similar meanings. Okay, so first word is abstain. Abstain means क्या होता है? Abstain means होता है बचना, दूर रहना या परहेज करना, ठीक है। लेकिन अब अब्सटेन कहाँ पे यूज किया जाएगा? जब कोई थिंग की बात हो, किसी थिंग से दूर रहने की बात कही जाए, किसी वस्तु से हमें बचने की बात कही कही जाए या हम किसी वस्तु से परहेज करने की बात कही जाए। जैसे एग्जांपल में देखते हैं, I am trying to abstain from sweets. किससे? स्वीट्स से हम बचने की बात कर रहे हैं यहाँ पे, फॉर माई न्यू डाइट, क्योंकि हमें हमारी नई डाइट के अकॉर्डिंग हमें स्वीट से बचना है। तो यहाँ पे ये हम थिंग्स के लिए अब्सटेन का यूज करते हैं। अब्सटेन के साथ एक चीज़ और याद रखना, हमेशा फ्रॉम का यूज होता है, ठीक है। फिर अगर हम बात करें नेक्स्ट एग्जांपल की, तो you may either vote or abstain from making a decision for now. तो यहाँ पे कहा गया चाहो तो आप यहाँ वोट कर सकते हो या चाहो तो किससे, वोट से। देखो वोट भी एक आपकी थिंग्स हो जाएगी जिससे आप बच सकते हो अभी के लिए, फ़िलहाल इसको टाल सकते हो या दूर रह सकते हो इससे, अभी के लिए डिसीजन आप टाल सकते हो। तो देखो यहाँ पे जैसे इसका वर्ड हम कहाँ पे यूज करना है, कौन सा वर्ड किसके लिए कब यूज होगा, देखो मीनिंग तो सेम होगी, जैसे अब्सटेन रिफ्रेन, इन दोनों का मतलब होता है बचना, दूर रहना, परहेज करना, लेकिन ये थिंग के लिए किया जाएगा और ये जो है कोई काम को बचने से, मतलब करने से बचने के लिए किया जाएगा, ठीक है। उस ये वस्तु से बचने के लिए अब्सटेन का यूज किया जाएगा, किसी काम को करने से बचने के लिए रिफ्रेन का यूज किया जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब रिफ्रेन के लिए जैसे कि एग्जांपल लें हम, तो कहेंगे please refer oh sorry please refrain from smoking in the bedrooms. तो हमें क्या करना चाहिए, बेडरूम में स्मोकिंग से रिफ्रेन यानी बचना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमें स्मोकिंग स्मोकिंग करने से हमें बचना चाहिए, तो यहाँ पे डूइंग की बात हो रही है, तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। ऐसे ही है दूसरा एग्जांपल से अगर हम आपको समझाएं तो हम कह सकते हैं one should refrain from making unwarranted comments. तो हमें किससे बचना चाहिए, मतलब ऐसे फालतू के कमेंट्स से हमें बचना चाहिए, आ, मतलब फालतू के कमेंट करने से। तो यहाँ पे भी डूइंग की बात आ रही है, तो ये चीज़ क्लियर हो गई, अब्सटेन एंड रिफ्रेन, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रिवेंज की बात करते हैं। रिवेंज मीन्स क्या होता है, बदला लेना, आपको पता ही है। जैसे कि रिवेंज में हम एक और रिवेंज का साइनोनिम अगर हम बताएं तो रिटेलिएशन बोलते हैं इसको, बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है रिटेलिएशन, ठीक है। फिर हम अब रिवेंज का यूज कहाँ करेंगे, तो to return injury for injury, मतलब जैसे कहते हैं ना खून के बदले खून, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कोई अगर आपको इंजरी देता है तो आप उसको भी इंजरी दीजिए, तो वो रिवेंज कहलाएगा। तो जैसे कहा गया she revenge herself upon Ramesh, her former lover. तो इसका जो फॉर्मर लवर था वो उससे ये रिवेंज करना चाहती है, मतलब जैसा उन्होंने किया है टिट फॉर टैट कह सकते हो, उसी तरीके से ये रिवेंज करेंगे, ठीक है। और एवेंज मतलब भी होता है बदला लेना, एवेंज मतलब भी होता है बदला लेना, लेकिन यहाँ पे बदला लेना कैसा है, to punish the evil doers, यानी जो बुरा काम करते हैं उनको पनिश करना एवेंज कहलाएगा, ठीक है। और खून के बदले खून कह सकते हो, यानी जो आपको इंजरी दे उसको भी आप इंजरी करें तो वो रिवेंज कहलाता है। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए कि कहाँ पे हमें रिवेंज यूज करना है, कहाँ पे एवेंज यूज करना है, कहाँ पे हमें अब्सटेन यूज करना है, कहाँ पे हमें रिफ्रेन यूज करना है। ये ऐसी पूरी पूरी इसकी भी सीरीज चलेगी, ठीक है। जैसे rootwords की सीरीज चल रही है, आर्टिकल्स हम करा रहे हैं, ऐसे ही हम एक स्पेसिफिक यूज ऑफ words कराएंगे और ही बहुत सारे वोकैब से रिलेटेड हम चीज़ें जानेंगे। और ये बहुत छोटी-छोटी मिस्टेक आप लोग कर देते हैं यूज करने में, तो ये आप लोगों को आ-, आना चाहिए। तो मुझे लगा कि इस पर एक वीडियो होनी चाहिए, तो इसलिए मैंने इसकी वीडियो बनाई है। तो अगर आपको ये चीज़ अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब भी करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं एवेंज के लिए। जैसे अगर हम बात करें तो the murder of Ramesh was avenged by his son Sonu. तो देखो मर्डरर जो था वो रमेश का, उसको, अ, मतलब उसके बेटे सोनू ने उसको पनिश किया, ठीक है, क्योंकि ये इविल डूअर था, यानी किसी का, अ, किसी के मर्डर करने, करना कोई अच्छा, अच्छा काम तो है नहीं, तो इविल डूअर है, तो इसलिए वो क्या हो गया, उसके बेटे ने उसका, अ, उसको पनिश किया। तो ये चीज़ हो गई एवेंज करना, ठीक है। लास्ट है इस वीडियो का, लास्ट वर्ड है, उसके आगे हम और देखेंगे फर्दर इसकी जो नेक्स्ट सीरीज होगी, नेक्स्ट वीडियो होगा, तो उसमें हम और कुछ और इम्पोर्टेंट words जानेंगे। तो हम पहले ये चलो ये अलाउ देखते हैं। तो अलाउ मीन्स क्या होता है, giving permission for otherwise unreasonable things. तो अलाउ देखो कुछ अनरीजनेबल थिंग्स के लिए अगर हम परमिशन कर रहे हैं वहाँ पे हम अलाउ का यूज करेंगे। जैसे कि allow me to give you a piece of advice, अब वो कैसी है पता नहीं। ऐसे ही नेक्स्ट है एग्जांपल, देखिए इस एग्जांपल से और अच्छा से आपको क्लियर होगा। जैसे क्या कहा गया, the girls were allowed to talk in the class by the principal. तो देखो क्लास में बात करने के लिए किसने अलाउ किया, प्रिंसिपल ने, लेकिन ये अच्छी चीज़ नहीं है, अनरीजनेबल है, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पे अलाउ का यूज करेंगे कि the girls were allowed to talk in the class by the principal. तो जब कभी अनरीजनेबल थिंग्स के लिए परमिशन देना हो तो अलाउ का यूज करते हैं। परमिट मीन्स भी वही चीज़ होता है कि मतलब हमें आज्ञा देना या परमिट करना, परमिशन देना। तो परमिट कहाँ पे होगा, the act of giving a formal, यानी जैसे यूजुअली रिटर्न, जो रिटर्न हो फॉर्मल हो, ऑथराइजेशन, जहाँ पे हमें, आ, मतलब परमिशन मिले या ऑथराइज हो, आ, रिटर्न में, तो वहाँ पे हम परमिट का यूज करते हैं। जैसे कि क्या होगा, I was permitted to appear in the M A examination. तो ये आई होप ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।